आएगा। तो देखिए ए सी ई जी का संबंध है एस यू डब्ल्यू वाई से, तो बी डी एफ एच का संबंध किससे होगा ये निकालना है। तो कैसे करेंगे, सबसे पहले हम लोग ए सी ई जी का संबंध एस यू डब्ल्यू बनाएंगे। तो लिख देते हैं ए सी ई जी, इससे आपका क्या बना एस यू डब्ल्यू वाई। अब सभी के अल्फ़ाबेट कोड पता होने चाहिए। ए का अल्फ़ाबेट कोड होता है एक, सी का होता है तीन, ई का होता है पाँच और जी का होता है सात, एस का कितना होता है उन्नीस और यू का कितना होता है इक्कीस, डब्ल्यू का होता है तेईस और वाई का होता है पच्चीस। अब देखिए एक से उन्नीस बनाने में क्या हुआ, आपका अठारह जुड़ा। अब तीन से इक्कीस बनाने में कितना जुड़ा, ये भी देखिए अठारह जुड़ा। पाँच से तेईस बनाने में कितना जुड़ा, आपका अठारह जुड़ा। अब देखिए सात से पच्चीस बनाने में कितना जुड़ा, ये भी अठारह जुड़ा। मतलब ए सी ई जी के प्रत्येक अल्फ़ाबेट कोड में अठारह जुड़ा और उससे जो कोड प्राप्त हुआ उसका आपका एस यू डब्ल्यू वाई बन गया। इसी तरह से हम लोग बी डी एफ एच क्या करेंगे, बी डी एफ और एच। अब इनके अल्फ़ाबेट कोड लिख देंगे। बी का होता है दो, डी का होता है चार, एफ का कितना होता है सिक्स, एच का होता है एट। अब दो में अठारह अगर जोड़ते हैं तो आपका कितना मिलता है ट्वेंटी, और चार में अगर अठारह जोड़ते हैं, चार में अगर अठारह जोड़ दिया तो आपका कितना मिल जाएगा बाईस। हो गया गाइस। अगला है छः, छः में अगर अठारह जोड़ेंगे तो आपका कितना मिलता है, तो ये मिलता है चौबीस। और आठ में अगर अठारह जोड़ेंगे तो आपका कितना मिल जाएगा ट्वेंटी सिक्स। तो बीस जो होता है वो अल्फ़ाबेट कोड किसका होता है, टी का होता है। बाईस किसका होता है, वी का होता है। और चौबीस किसका होता है, एक्स का होता है। और छब्बीस किसका होता है, जेड का होता है। तो चार अल्फ़ाबेट आपके कौन से मिल गए, टी बी एक्स जेड। तो किस में आ रहे हैं आपके, ऑप्शन सी में, टी बी एक्स जेड। तो यही आपका आंसर हो जाएगा। I hope आपको समझ में आया होगा। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निर्देश दिया गया है प्रश्न संख्या बावन से तिरपन के लिए। क्या कहता है कि दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द चुनिए। तो देखिए बावन क्वेश्चन में चार ऑप्शन है, इसमें जो तीन विकल्प होंगे वो किसी न किसी तरह से एक समान होंगे और जो एक विकल्प आपका बचेगा वो अन्य तीनों विकल्पों से विषम होगा। नाम जो अलग अलग हो सकते हैं, विषम होगा, भिन्न होगा, अलग होगा। तो बावन में आपका विषम कौन सा है, तो ये हो जाएगा आपका तीन सौ बयासी आपका विषम हो जाएगा। क्यों? क्योंकि छः सौ इकहत्तर जो है आपका ग्यारह से क्या है, डिविजिबल है। काट के देख लीजिएगा, ग्यारह छंगा छाछठ, ग्यारह एकम ग्यारह, कट गया ग्यारह से। अब देखिए दो सौ तिरपन भी आपका क्या है, ग्यारह से डिविजिबल है, तो ग्यारह से काटेंगे तो ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह तिया तैंतीस, देखिए कट गया। अब देखिए तीन सौ जो पचासी है ये भी क्या है आपका ग्यारह से डिविजिबल है, तो ग्यारह तिया तैंतीस, ग्यारह पच्चे पचपन, ये भी कट गया। लेकिन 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 तीन सौ बयासी जो है वो आपका ग्यारह से डिविजिबल नहीं होगा, तो विषम कौन सा हो गया, ऑप्शन ए। अगला है तिरपन में आपका विषम कौन सा होगा, तो गाइज ये हो जाएगा ऑप्शन सी, छड़ी। क्यों? देखिए गाइज, पीन या आलपिन से भी आप छेद कर सकते हैं किसी भी चीज़ में, कपड़े में कर सकते हैं, कागज़ में कर सकते हैं, और सुई से भी आप छेद कर सकते हैं, और कांटा से भी आप आसानी से छेद कर सकते हैं, लेकिन छड़ी, छड़ी जो है उससे छिद्र नहीं किया जा सकता है। तो विषम कौन सा हो गया? Option C. अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक निश्चित कूट भाषा में, एक निश्चित कूट भाषा में चौवन क्वेश्चन है, रेस को क्या लिखते हैं? ये लिखते हैं, और लीस को क्या लिखते हैं? ये लिखते हैं। उसी कूट भाषा में फ्लॉन को क्या लिखा जाएगा? तो कर लेते हैं। तो रेस के अल्फ़ाबेट लिख देते हैं R A I S E. तो इससे आपका क्या बना? एस बना है, वी बना है, जे बना है, और क्या बना है? टी बना है, एफ बना है। तो हम लोग ऐसे अल्फ़ाबेट चुनेंगे जिससे कि आसानी से बन जाए। तो देखिए आर का जो, आर से देखिए आर का कोड कितना होता है, अल्फ़ाबेट are का, आर का कितना होता है? अठारह है, एस का कितना होता है? ट्वेंटी, सॉरी उन्नीस होता है। तो देखिए आर से एस बनाना है तो हमें कितना जोड़ा? प्लस का एक जोड़ा। अब देखिए ए का अल्फ़ाबेट कोड होता है एक, बी का होता है दो, एक से दो बनाने में कितना जोड़ा? एक जोड़ा। आई का होता है नौ, जे का होता है दस, तो इसमें भी कितना जुड़ा? एक जुड़ा। इसी प्रकार एस का कितना होता है? उन्नीस, टी का होता है ट्वेंटी, तो उन्नीस से बीस बनने में कितना जुड़ा? एक जुड़ा। अब ई का होता है पाँच, एफ का होता है सिक्स, पाँच से छः बनने में कितना जुड़ा? एक जुड़ा। मतलब सभी रेस के सभी अल्फ़ाबेट कोड में एक जुड़ा है। उसी प्रकार हम लोग लीज को देख लेते हैं, L E A S E, इससे आपका क्या बना? इससे आपका बना M F B T F. तो देखिए एल का अल्फ़ाबेट कोड होता है बारह, ई का होता है पाँच, ए का होता है एक, एस का कितना होता है उन्नीस, ई का होता है पाँच, एम का होता है तेरह, लिख दिया नीचे, एफ का होता है सिक्स, बी का होता है दो, टी का होता है ट्वेंटी, एफ का होता है सिक्स। तो देखिए बारह से तेरह बनने में कितना जुड़ा? एक जुड़ा। ऊपर भी एक जुड़ा था। अब देखिए पाँच से छः बनने में कितना जुड़ा? एक जुड़ा, ऊपर भी जुड़ा था। एक से दो बनने में कितना जुड़ा? एक जुड़ा। उन्नीस से बीस बनने में कितना जुड़ा? एक जुड़ा। अब पाँच से छः बनने में कितना जुड़ा? एक जुड़ा। इसमें भी सभी अल्फ़ाबेट कोड में एक एक जुड़ा है। तो उसी प्रकार हम लोग फ्लॉन के लिए भी करेंगे। तो फ्लॉन के सारे अल्फ़ाबेट लिख देते हैं, F L O W N, और इनके कोड भी लिख दे, लिख देते हैं। एफ का होता है छः, एल का होता है बारह, ओ का होता है पंद्रह, डब्लू का होता है तेईस, एन का होता है चौदह। सभी में एक एक जोड़ देंगे तो छः में एक जोड़ेंगे आएगा सात, बारह में एक जोड़ेंगे तो आपका आएगा तेरह, पंद्रह में एक जोड़ेंगे तो आपका आएगा सोलह, और तेईस में एक जोड़ेंगे तो चौबीस, और चौदह में एक जोड़ेंगे तो आपका आएगा पंद्रह।
अब इनके अल्फ़ाबेट लिख देते हैं। सात किसका होता है? जी का। तेरह किसका होता है? एम का। सोलह होता है पी का। चौबीस होता है एक्स का। पंद्रह होता है ओ का। तो आपके अल्फ़ाबेट क्या मिल गए? G M P X O, G M P X O. तो ऑप्शन सी में आपका मिल गया। तो option C is right answer. I hope आपको समझ में आया होगा। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन है, किशन के सम्मुख जो है वो क्या है? उत्तर दिशा, और वह तीस मीटर चलता है उत्तर दिशा की ओर। तो मान लेते हैं यहाँ से स्टार्ट करता है किशन और कितना चलता है उत्तर दिशा की ओर? तीस किलोमीटर। तीस किलोमीटर चलकर भाई बाएं मुड़ता है और पंद्रह मीटर जाता है। तो बाएं आपका कहाँ हो जाएगा? इधर तरफ। कितना जाता है? पंद्रह मीटर किलोमीटर, पंद्रह मीटर जाता है। अब क्या कहता है भाई, दाएं मुड़कर पचास मीटर जाता है। तो दाएं आपका कहाँ हो जाएगा? नीचे की तरफ। कितना जाता है? पचास मीटर। अंत में भाई दाएं मुड़कर चलता है। अब भाई किस दिशा की ओर जा रहा है? तो दाएं आपका यहाँ कहाँ हो जाएगा गाइस? नीचे की तरफ आपकी डायरेक्शन है दक्षिण की ओर। तो दायां कहाँ हो जाएगा? इधर की तरफ। किधर? इधर की तरफ। तो दायां ये जा रहा है, तो ये किस दिशा में जा रहा है? तो ये होती है पूरब, ये होती है पश्चिम। तो ये कहाँ जा रहा है? पश्चिम दिशा की ओर। तो option D is right answer. I hope आपको समझ में आया होगा। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है गाइस, यदि ए बराबर एक एंड बराबर उन्नीस तो बैट का कोड क्या होगा? देखिए ए बराबर आपका दिया हुआ है एक, और एक्चुअल में एक अल्फ़ाबेट कोड एक ही होता है, और एंड का कोड क्या दिया हुआ है? उन्नीस। उन्नीस जो है ये कैसे बना? तो सभी के अल्फ़ाबेट कोड लिख देते हैं। ए का होता है एक, एन का होता है चौदह, डी का होता है चार। इन तीनों को जोड़ने पर आपको टोटल योग जो मिलेगा वो उन्नीस के बराबर हो गया। यही तरीका हम लोग बैट के लिए करेंगे। तो बैट के अल्फ़ाबेट लिख देते हैं और इनके अल्फ़ाबेट कोड लिखकर जोड़ देते हैं। बी का होता है दो, ए का होता है एक, टी का होता है ट्वेंटी। तो आपका कितना आ गया? ट्वेंटी थ्री। तो option B is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है देख लेते हैं गाइस। अगला क्वेश्चन है, एक विशेष प्रकार से स्टेज शब्द को ये हॉर्न शब्द को स्लिम लिखा गया है, कोड लिखा गया है, उसी कोड का प्रयोग कर नॉर्थ को किस प्रकार लिखा जा सकता है? तो सबसे पहले स्टेज से हम लोग ये बनाएंगे। तो स्टेज के अल्फ़ाबेट लिख देते हैं एस टी ए जी। इससे आपका क्या बना है? एच बना है, और जी बना है, और क्या बना है? जेड बना है, और टी बना है। तो देखिए H Z sorry H G Z T, ये सभी क्या है? विपरीत कोड है। एस का विपरीत कोड क्या होता है? एच होता है। टी का विपरीत अल्फ़ाबेट क्या होता है? जी होता है। ए का होता है जेड और जी का होता है टी। इसी प्रकार हॉर्न को क्या लिखा जा रहा है? स्लिम। तो हॉर्न ने लिख देते हैं एच ओ आर एन। इसको क्या लिखा गया है? स्लिम। तो देखिए एच का जो विपरीत होता है वो एस होता है, ओ का विपरीत होता है एल, आर का होता है I, am का कितना सॉरी एन का क्या, क्या होता है विपरीत अल्फ़ाबेट एम होता है। तो यही तरीका हम लोग नॉर्थ में करेंगे। तो नॉर्थ के सारे अल्फ़ाबेट लिख देते हैं। और देखिए एन का विपरीत अल्फ़ाबेट क्या होता है?
तो गाइस एन का विपरीत अल्फ़ाबेट होता है एम, ओ का क्या होता है, ओ का होता है एल, आर का क्या होता है, आई होता है, टी का विपरीत कोड क्या होता है, विपरीत अल्फ़ाबेट क्या होता है, जी, एच का क्या होता है, एस। तो ये जो अल्फ़ाबेट मिले यही आपका आंसर हो जाएगा। और ये अल्फ़ाबेट जो है वो किस ऑप्शन में है, तो मैं आपको बताना चाहूँगा ऑप्शन बी में, M L I G S पूरे मिल गए, तो यही आपका आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित विकल्पों में से वह शब्द चुनिए जो दिए गए शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता है। तो देखिए शब्द आपका है ट्रांसपोर्ट, इससे आपका कौन सा शब्द नहीं बन सकता, चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो आपका हो जाएगा ऑप्शन सी ट्रस्ट। ट्रस्ट क्यों नहीं बन सकता है, क्योंकि ट्रस्ट में आपका you alphabet you use हुआ है और जो you alphabet है आपका ट्रांसपोर्ट में नहीं है, तो ये नहीं बन सकता है। बाकी के तीन बन सकते हैं, जैसे कि स्पोर्ट, स्ट्रेप और स्टार्ट, ये तीनों बन सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों में से उस शब्द को चुनिए जो नीचे दिए गए शब्द में शामिल अक्षरों से बन सकता है। तो इंटरनेशनल से कौन सा शब्द बन सकता है, तो ये हो जाएगा इंटरनल, ऑप्शन डी इंटरनल, क्योंकि इंटरनल के जितने भी अल्फ़ाबेट हैं आपको इंटरनेशनल में मिल जाएंगे। और एनुअल ये नहीं बनेगा क्योंकि इसमें you use हुआ है जो कि इंटरनेशनल में है नहीं, ना लेमिनेशन बन सकता है ना टर्मिनेट बन सकता है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, अक्षरों का कौन सा समूह खाली स्थानों पर क्रमवार रखने से दी गई अक्षर श्रृंखला को पूरा करेगा। थोड़ा सा जूम कर लेते हैं, तो इसका आंसर क्या होगा, तो गाइस ये हो जाएगा ऑप्शन सी। देखिए यहाँ पर ए के बाद क्या यूज हो रहा है, बी भी यूज हो रहा है, तो आगे भी आपका यहाँ पे जो खाली स्थान है यहाँ पर भी बी यूज होगा। ओके गाइस, और यहाँ पर दूसरे में क्या यूज होगा आपका, दूसरे में आपका ए यूज होगा, और यहाँ पर जो खाली स्थान है यहाँ पर ए यूज होगा, यहाँ पर वी होगा और यहाँ पर भी ए यूज होगा। आप इस क्वेश्चन को कैसे कर सकते हैं, आप सबसे बड़ी वाली जगह पे जाइए, यहाँ पर जो अल्फ़ाबेट यूज हुआ है वो आगे पीछे आप सेट कर सकते हैं, मतलब क्वेश्चन को देख के ही आप आंसर दे सकते हैं आसानी से। ओके गाइस, I hope आपको समझ में आया होगा। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। गाइस अगला क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों में से लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। यहाँ पर बताना है कि कौन सा पद लुप्त होगा, यहाँ पे कौन सा नंबर आएगा। तो हम लोग एक एक कॉलम को सॉल्व कर सॉल्व करेंगे। पहले कॉलम को सॉल्व कर लेते हैं और इसमें जो नीचे तेईस है ये कैसे बना ये भी देख लेते हैं। सबसे पहले पाँच और छः का मल्टीप्लाई, तो पाँच गुणे छः कितना होता है, ये होता है थर्टी, और इस सात को घटा देंगे थर्टी से तो आपका क्या मिल जाता है तेईस, जो कि नीचे दिया हुआ है। इसी प्रकार सेकंड कॉलम को करेंगे, चार और पाँच का मल्टीप्लाई कर देंगे तो फोर इंटू फाइव कितना होता है ट्वेंटी, और इस छः को घटा देंगे बीस से तो आपका क्या मिल गया चौदह।
यही तरीका हम लोग थर्ड कॉलम में करेंगे। तीन और चार का मल्टीप्लाई, तीन गुणे चार, तो ये हो जाएगा बारह, और बारह में इस पाँच को घटा देंगे तो आपका क्या मिल जाएगा, सात। तो option C is right answer. I hope आपको समझ में आया होगा। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सी आकृति दिए गए शब्दों के आपसी संबंध का प्रतिनिधित्व करती है, जैसे कि वकीलों, शिक्षकों और शिक्षितों का। देखिए एक चीज़ देखिए, सबसे पहले आप एक चीज़ देखिए, शिक्षक जो होता है वो शिक्षित होता है तभी तो शिक्षक बनता है, और वकील कैसे बनता है, वो भी शिक्षित होता है तभी तो वकील बन पाएगा। तो इसमें ऑप्शन सी आपका आंसर हो जाएगा। क्यों होगा मैं आपको बताता हूँ। जो सबसे बड़ा भाग जो होगा वो क्या हो जाएगा, शिक्षित का, और शिक्षित में ही आपके शिक्षक भी आ जाएंगे और वकील भी आ जाएंगे, क्योंकि वकील जो है इंटरसेक्ट क्यों कर रहे हैं, क्योंकि वकील भी शिक्षक हो सकते हैं और शिक्षक वकील भी हो सकते हैं। तो ऑप्शन सी बेटर आंसर होगा, तो option C is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्या है गाइस, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। छाछठवां क्वेश्चन है आपका। यहाँ पे देखिए चौंतीस और यहाँ पे स्टार है और बारह है आगे दिया हुआ तेईस। ये तेईस कैसे आया? तो सबसे पहले आप क्या करोगे, चौंतीस और बारह को ऐड करके देख लीजिएगा। चौंतीस प्लस बारह कर दीजिएगा तो ये कितना आता है, तो ये आता है दो और चार कितना होता है छः, और एक और तीन कितना होता है चार, तो छियालीस आ गया। और हमें बनाना है गाइस तेईस, तो इसमें दो का डिवाइड कर देंगे तो आपका कितना आ गया तेईस। यही तरीका हम लोग सेकंड वाले इसमें करेंगे अट्ठाईस और छिहत्तर के लिए। तो अट्ठाईस और छिहत्तर से हमें क्या बनाना बावन, तो अट्ठाईस और छिहत्तर को जोड़ देंगे तो देखिए छः और आठ कितना होता है चौदह, और हासिल लगा एक, आठ ये हो जाएगा और दो ये, मतलब एक सौ चार। तो हमें छिहत्तर बनाना, तो इसमें दो का डिवाइड कर देंगे फिर से, तो दो पंजे दस, दो दूनी चार, तो आपका बावन बन गया, बन गया बावन, मतलब तरीका जो है फिट हो गया। इसी प्रकार सत्तानवे उनतालीस से हमें अड़सठ बनाना है, तो सत्तानवे उनतालीस को ऐड कर देंगे, तो सत्तानवे प्लस उनतालीस, इनको जोड़ने पर कितना आएगा, तो नौ सात कितना होता है सोलह, सोलह की छः हासिल लगा एक, एक और तीन कितना हो गया चार, और चार में नौ जोड़ेंगे तो आपका तेरह, एक सौ छत्तीस, और इसमें दो का डिवाइड कर देंगे तो दो छंग बारह और दो अट्ठे सोलह, अड़सठ, जो कि आपका आगे दिया हुआ है, निकल आया। इसी तरीके से हम लोग सैंतीस और तेईस का करेंगे, तो सैंतीस प्लस तेईस को जोड़ देंगे तो कितना हुआ तीन और तीन के तीन और सात कितना होता है दस, दस की जीरो हासिल लगा एक, एक और सात कितना हो जाएगा आठ, और आठ में तीन जोड़ेंगे तो ग्यारह, मतलब एक सौ दस, और इसमें दो का डिवाइड कर देंगे तो आपका कितना आ गया पचपन। तो option D is right answer. I hope आपको समझ में आया होगा। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन गाइस अगला क्या कहता है, निर्देश दिया गया है प्रश्न संख्या सड़सठ से सत्तर के लिए। नीचे एक अनुक्रम दिया गया है जिसमें एक पद लुप्त है, दिए गए विकल्पों में से वह सही विकल्प चुनिए जो अनुक्रम को पूरा करे। तो आपका यहाँ पर बताना है कि क्या आएगा। तो आगे के जितने भी अल्फ़ाबेट हैं वो लिख लेते हैं, जेड है, एक्स है और वी है, और कामा क्या है T R P, T R P, और आगे क्या है एन, एल और जे।
और आगे हमें क्वेश्चन मार्क है, तीन बताने कौन से अल्फ़ाबेट आएंगे, चार ऑप्शन है। तो सभी के सबसे पहले जय सभी के अल्फ़ाबेट कोड लिख देते हैं। जेड का होता है छब्बीस, एक्स का होता है चौबीस और वी का कितना होता है ट्वेंटी टू। ये हो गया। इसी प्रकार टी का कितना होता है ट्वेंटी, are का कितना होता है अठारह और पी का होता है सोलह, सोलह होता है। एन का होता है चौदह, एल का होता है बारह, जे का होता है दस। तो एक चीज़ देखिए, पहले देखिए छब्बीस से चौबीस बना, दो घटा, फिर चौबीस से बाईस बना, फिर दो घटा, फिर बाईस से बीस बना। अगला अल्फ़ाबेट मतलब आगे के अल्फ़ाबेट शुरू हो गए, मतलब सभी में दो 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 घटते जा रहे हैं। फिर बीस से अठारह, अठारह से सोलह, अठारह से सोलह, फिर सोलह से चौदह, चौदह से बारह, फिर बारह से दस, मतलब सभी में दो दो घटते जाएंगे। तो आगे भी दो घटेगा, तो दस में दो घटाएंगे तो आठ, आठ में दो घटाएंगे छः, छः में दो घटाएंगे चार। तो तीन अल्फ़ाबेट बताने थे, तो ये नंबर हमें प्राप्त हो गए। अब इनके अल्फ़ाबेट ये कोड लिखे हैं तो इनके अल्फ़ाबेट लिख देते हैं। आठ किसका होता है, एच का होता है, और सिक्स किसका होता है, एफ का होता है, और चार किसका होता है, डी का। तो एच एफ डी आपका आंसर हो जाएगा। तो option D is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। गाइस अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर बताना है कि क्या आएगा। तो सबसे पहले सभी के अल्फ़ाबेट कोड लिख देते हैं। बी का कितना होता है दो, डी का होता है चार, एफ का होता है सिक्स, एफ का कितना होता है गाइस सिक्स लिख देते हैं। थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है, लिख देते हैं। ये दो चार छः, एच का होता है आठ, जे का होता है दस, एल का होता है बारह, एन का होता है चौदह, पी का होता है सोलह, आर का होता है अठारह। तो देखिए दो से पहले चार बना, फिर चार से छः बना, तीन तो आपके कंप्लीट हो गए, मतलब सभी में दो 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 जुड़ा। फिर देखिए डायरेक्ट छः से आठ बन गया, फिर दो जुड़ा, आठ से दस बन गया, फिर दो जुड़ा, फिर दस से बारह बना, फिर दो जुड़ गया। अब आगे के तीन अल्फ़ाबेट हैं, फिर बारह से स्टार्ट करेंगे चौदह बनाएंगे, चौदह से सोलह बनाया, फिर सोलह से अठारह बनाया, सभी में दो दो जुड़ता गया। अब आगे के हमें तीन अल्फ़ाबेट बताने हैं, तो अठारह में दो जोड़ेंगे तो बीस, बीस में दो जोड़ेंगे बाईस, बाईस में दो जोड़ेंगे चौबीस। तो ये किसके अल्फ़ाबेट कोड हैं? बीस किसका होता है टी का, बाईस किसका होता है वी का, चौबीस होता है एक्स। तो टी वी एक्स आपका आंसर हो जाएगा। तो option C is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है, सिंपल सा है, यहाँ पर बताना है कि क्या आएगा। तो सबसे पहले 113 से 225 बनाते हैं। तो 113 से 225 बनाने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले 113 में दो का मल्टीप्लाई करेंगे, आप करेंगे यही। तो 113 में दो का मल्टीप्लाई किया तो कितना आया 226, और 226 से हमें 225 बनाना तो एक घटा देंगे। तो आगे करते हैं, 225 से हमें बनाना चार सौ उनचास। तो 225 में सबसे पहले दो का मल्टीप्लाई किया तो हमें मिल गया 450, और 450 से उनचास बनाना तो हमें एक घटा दिया।
तो हमें दो में एक चीज़ मिल गई कि दो का मल्टीप्लाई और एक घटा, दो का मल्टीप्लाई एक घटा, तो आगे भी यही होगा। चार सौ उनचास में सबसे पहले दो का मल्टीप्लाई करेंगे तो दो नीम अठारह, हासिल लगा एक, तो चक्कू आठ एक नौ, दो चक्कू आठ, आठ सौ अट्ठानवे मिल गया। अब इसमें एक घटा देंगे तो हमें क्या मिल गया, आठ सौ सत्तानवे। तो आठ सौ सत्तानवे कौन से ऑप्शन में, ऑप्शन ए में। आगे करने की कोई ज़रूरत नहीं, यही आपका आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन है बहुत ही सिंपल सा है, हमें यहाँ पर बताना है कि कौन सा नंबर आएगा। कैसे करेंगे, अगर हम लोग दो सौ तीस से दो सौ छियालीस बनाएं तो इसमें कितना जुड़ा, तो इसमें गाइस जुड़ा है टोटल सोलह जुड़ा है। अब देखिए दो सौ छियालीस से दो सौ इकहत्तर बनाना है तो कितना जुड़ा है इसमें, टोटल पच्चीस जुड़ा है। अब दो सौ इकहत्तर से तीन सौ सात बनाना है तो इसमें टोटल कितना जुड़ा है, छत्तीस जुड़ा है। तो देखिए ये ये सोलह जो होता है ये चार का स्क्वायर होता है, और पच्चीस जो होता है पाँच का स्क्वायर होता है, और छत्तीस जो होता है ये छः का स्क्वायर होता है। मतलब क्रम बाई से आपके स्क्वायर चल रहे हैं, पहले चार का स्क्वायर किया, फिर पाँच का स्क्वायर किया, फिर छः का स्क्वायर किया, तो आगे सात का स्क्वायर करेंगे, और सात का स्क्वायर कितना होता है उनचास, और इस उनचास को हम लोग तीन सौ सात में जोड़ देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। तो तीन सौ सात में हम लोग उनचास जोड़ेंगे तो ये देखिए सात और नौ और सात कितना होता है सोलह, हाथ लगा एक, और ये पाँच और ये तीन, तीन सौ छप्पन। तो तीन सौ छप्पन आपका आंसर हो जाएगा। तो option B is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। गाइस अगला क्वेश्चन है, देखिए निर्देश दिया गया है प्रश्न संख्या इकहत्तर से छिहत्तर के लिए। क्वेश्चन क्या कहता है, दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द, अक्षर या संख्या को चुनिए। देखिए जिस प्रकार इकहत्तर क्वेश्चन है आपका, जिस प्रकार चिकित्सक का संबंध रोगी से तो वकील का संबंध निकालना है। देखिए गाइस इसमें आंसर क्या होगा, इसमें जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी मुवक्किल। देखिए जिस प्रकार चिकित्सक जो होता है वो रोगी का उपचार करता है, इलाज करता है, उसी प्रकार जो वकील जो होता है वो मुवक्किल का, मुवक्किल की पैरवी करता है। तो option B is right answer. अगला है प्रोत्साहन का संबंध है विजय से, तो कुंठा का संबंध किससे होगा? तो देखिए जिस प्रकार प्रोत्साहन का जो विलोम, विलोम शब्द होता है वो क्या होता है, विजय, मतलब एंटोनिम्स, विलोम शब्द दिया हुआ है। तो कुंठा का विलोम क्या होगा, तो ये हो जाएगा विफलता। तो option C is right answer. अगला क्वेश्चन है, हमें यहाँ पर बताना है कि क्या आएगा, तो देख लेते हैं, सिंपल सा क्वेश्चन है, कर लेते हैं। छिहत्तरवें क्वेश्चन में हमें यहाँ पर बताना है कि क्या आएगा, तो सिंपल सा है। तो सबसे पहले सभी अल्फ़ाबेट लिख देते हैं, ए ई एच एन, क्या क्या है, ए ई एच एन, इससे आपका क्या बना है, बी जी के आर, क्या बना है, बी जी के आर. कैसे बना है देख लेते हैं। सभी के अल्फ़ाबेट कोड लिख देते हैं। ए का होता है एक, ई का होता है पाँच, एच का होता है आठ, एन का होता है चौदह, और बी का होता है दो, जी का होता है सात, के का होता है इलेवन, are का होता है अठारह। तो देखिए एक से दो बनने में कितना जुड़ा, एक जुड़ा। पाँच से सात बनने में कितना जुड़ा, दो जुड़ा।
अब आठ से ग्यारह बनने में कितना जुड़ा? तीन जुड़ा। अब चौदह से अठारह बनने में कितना जुड़ा? चार जुड़ा। मतलब एक चीज़ कॉमन है, पहले एक जुड़ा, फिर दो जुड़ा, फिर तीन जुड़ा, आगे क्या जुड़ा? चार जुड़ा। यही सीरीज़ हम लोग आगे भी कायम रखेंगे। तो सारे अल्फ़ाबेट लिख देते हैं डी एफ जी एन। दोबारा लिखते हैं, क्या क्या है आपके? डी एफ जी एन। अरे यार गलत लिख जाता बार बार। डी एफ जी एन ये है, लिख दिया। तो इसमें भी वही करेंगे, सबसे पहले अल्फ़ाबेट कोड लिख देते हैं। डी का होता है चार, एफ का होता है सिक्स, जी का होता है सेवन, एन का होता है चौदह। पहले में एक जोड़ेंगे क्योंकि इसमें भी हुआ था पीछे वाले में, तो एक जोड़ा तो पाँच। अब छः में कितना जोड़ेंगे? दो, क्योंकि उसमें भी हुआ था, तो छः में दो जोड़ा आठ। अब सात में कितना जोड़ेंगे? तीन, तो दस हो जाएगा। अब चौदह में कितना जोड़ेंगे? चार, तो ये हो जाएगा अठारह। अब इनके अल्फ़ाबेट कोड लिख देते हैं। पाँच जो होता है वो किसका होता है? ई का होता है। आठ किसका होता है? एच का होता है। दस किसका होता है? जे का होता है। अठारह किसका होता है? आर का होता है। तो ये जो चार अल्फ़ाबेट आ गए, यही आपका आंसर हो गया। तो कौन से ऑप्शन में है आपके? ई एच जे आर, तो ऑप्शन ए में। तो option A is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं, बहुत ही सिंपल सा सत्तरवा क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल सा है। एन जे एम पी से क्या बना है? पी एल ओ आर। तो हमें आर टी बी एक्स से बनाना है। यहाँ पे क्वेश्चन मार्क है, यहाँ पर बताना है कि कैसे आएगा। तो सबसे पहले एन जे एम पी से हम लोग पी एल ओ आर बनाएंगे, तो लिख देते हैं alphabet N J M P. इससे आपका क्या बना है? पी एल ओ आर। तो देखिए सभी के अल्फ़ाबेट कोड लिख देते हैं। एन का होता है चौदह, जे का होता है दस, एम का होता है तेरह, पी का होता है सोलह, और यहाँ पर पी का होता है सोलह, एल का होता है बारह, ओ का होता है पंद्रह, आर का होता है अठारह। तो देखिए चौदह से सोलह बनने में कितना जुड़ा? दो जुड़ा। दस से बारह बनने में कितना जुड़ा? दो जुड़ा। तेरह से पंद्रह बनने में कितना जुड़ा? दो जुड़ा। सोलह से अठारह बनने में कितना जुड़ा? दो जुड़ा। मतलब सभी में दो दो जुड़ा है। इसी प्रकार हम लोग आर टी बी एक्स में भी यही करेंगे, तो लिख देते हैं आर टी बी एक्स, इनके अल्फ़ाबेट कोड लिख लिख देते हैं। आर का होता है अठारह, टी का होता है ट्वेंटी, we का कितना होता है गाइस? बाईस, एक्स का कितना होता है? चौबीस। तो सभी में दो दो जोड़ेंगे, अठारह में दो जोड़ेंगे तो आपका आएगा बीस, बीस में दो जोड़ेंगे तो आपका कितना आ जाएगा? बाईस, बाईस में दो जोड़ेंगे चौबीस, चौबीस में दो जोड़ेंगे छब्बीस। तो अब इनके अल्फ़ाबेट लिख देते हैं, ये किसके किसके कोड हैं। बीस जो होता है वो होता है, ये होता है आपका टी का, और बाईस किसका होता है? वी का, चौबीस किसका होता है? एक्स का, और छब्बीस किसका होता है गाइस? ये होता है जेड का। तो टी बी एक्स जेड आपका आंसर हो जाएगा। तो किस में आ रहा है? ऑप्शन बी में। तो option B is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर बताना है कि क्या आएगा। तो दो सौ अड़तालीस से हम लोग तीन बनाएंगे तो कैसे बनेगा? तो दो सौ अड़तालीस के सारे डिजिट लिख देते हैं।
तो 248 है, 248 से 3 बनाएंगे तो आप क्या करेंगे, तो 248 को क्या करेंगे, लास्ट वाला जो डिजिट है 8, इसका डिवाइड कर देंगे 24 में, तो आपको क्या मिल जाएगा, 3। इसी तरह के, इसी तरह हम लोग 328 के लिए करेंगे। लास्ट वाला जो डिजिट है 8, इसको हम लोग 32 में डिवाइड कर देंगे तो आपका क्या मिल गया, 4, 8 चक्कू 32। तो option C is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। गाइस आपका अगला क्वेश्चन है, सिंपल सा है, देख लेते हैं क्या कहता है। इसमें भी वही करना है गाइस, यहाँ पर बताना है कि क्या आएगा। ये क्वेश्चन मार्क जो लगा हुआ है इस क्वेश्चन में, यहाँ पर बताना क्या आएगा। तो सबसे पहले 212 से 436 बनाएंगे। तो देखिए 436 और 212 में अंतर देखिए कितना है, 436 और 212 में कितना अंतर है ये देखते हैं। तो 6 में से 4 गया 2 गया तो 4, 3 में से 1 गया 2 और 4 में से 2 गया 2, तो 224 का अंतर है। अगर हम लोग ये करें 212 में 224 जोड़ दें तो हमें क्या मिलता है, 436। तो इसी तरह हम लोग 560 में भी कितना जोड़ दें, 224, क्योंकि पीछे भी हुआ है तो 224 इसमें भी जोड़ देंगे तो कितना आता है, 0 ये, सॉरी ये हो जाएगा 4 और चार, छः और दो आठ और ये सात, सात सौ चौरासी। तो किस में मिल रहा है, ऑप्शन सी में, तो option C is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। निर्देश दिया गया प्रश्न संख्या 77 से 99 के लिए क्या कहता है, दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द, अक्षर या संख्या को चुनिए। तो इसमें देखिए विषम कौन सा हो जाएगा, तो इसमें हो जाएगा आपका, हम्म, बताता हूँ, ऑप्शन बी जून, क्योंकि जनवरी में आपके टोटल 31 दिन होते हैं, जुलाई में भी टोटल 31 दिन होते हैं, अगस्त में भी आपके टोटल 31 दिन होते हैं, लेकिन जून में आपके 38 दिन होते हैं। तो विषम कौन सा हो गया, ऑप्शन बी। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। 78 में आपको विषम बताना है कौन सा होगा विषम, तो इसमें जो विषम हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, option C is right answer. क्यों होगा विषम आपका, तो देखिए ऑप्शन ए में आपका ई और कौन सा है, ई जो यूज हुआ ये क्या होता है आपका, स्वर होता है, वॉवेल होता है, इसमें वॉवेल का यूज हुआ है। इसी प्रकार ऑप्शन बी में ई, ई जो आया इसमें भी ई आया और इसमें भी ई आया, ये है आपका वॉवेल। और ऑप्शन डी में देखिए और कौन कौन से वॉवेल यूज हुए हैं, ए वॉवेल यूज हुआ है, आई यूज हुआ है। कौन कौन से वैसे होते हैं, ई, ए, ई, आई, ओ और यू, ये वॉवेल होते हैं। तो तीन ऑप्शन में आपके वॉवेल यूज हुए हैं कोई ना कोई, लेकिन डी में आपका कोई भी वॉवेल नहीं यूज हुआ है, तो ऑप्शन डी विषम हो जाएगा। अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, इसमें बताना है विषम कौन सा होगा। तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी 154। क्यों होगा, क्योंकि 119 जो है ये आपका किससे कटेगा, 17 से कटेगा। देखिए ये कट जाएगा, तो सत्रह एकम सत्रह पना पचानवे, सत्रह चंगा एक सौ दो, सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस, तो सत्रह से कट गया। और पचासी भी आपका सत्रह से डिवाइड हो जाएगा, इक्यावन भी सत्रह से डिवाइड हो जाएगा, लेकिन एक सौ चौवन जो है ये आपका सत्रह से डिवाइड नहीं होगा। तो विषम कौन सा हो गया, ऑप्शन बी। I hope आपको समझ में आया होगा। तो गाइज आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you, धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।